वीर बाल दिवस पर पीएम मोदी ने साहिप जादों को कैसे क्या नामन चमकौर और सरहिंद युद्ध के शोर्य और पराकर्म का जिक्र कर क्या कहा? साथियों, विश्व का हजारों वर्षों का इतिहास कुर्टा के एक से एक खौपनाक अध्यायों से भरा है। इतिहास से लेकर किवन्दियों तक हर कूर्ट चहरे के सामने महानायकों और महानायकाओं के भी एक से एक महान चरित्र रहे हैं। लेकिन ये भी सच है कि चमकोर और सरहिंद के युत्में जो कुछ हुआ वो भूतों न भविशती था। यतीत हजारों वर्ष पुराना नहीं है कि समय के पहियों ने उसकी रेखाओं को धुद्रा कर दिया। ये सब कुछ इसी देश की मिट्टी पर केवल तीन सभी पहले हुआ। एक और धार में कट्रता और उस कट्रता में अंधी इतनी बड़ी बुगल सल्तरयत। दूसरी और ग्यान और तपश्या में तपे हुए हमारे गुरु भारत के प्राचीन मानविय मुल्यों को जीने वाली परंपरा। एक और आतन की पराकास्टा तो दूसरी और अध्यात्म का शिर्ष एक और मजभी उन्वाद तो दूसरी और सब में इस वर देखने वाली उद्यारता। और इस सब के बीच एक और लाखों की फोज और दूसरी और अकेले होकर भी नीडर खड़े गुरु के वीर साहब जादे। इबीर साहब जादे किसी दमकी से डरे नहीं किसी के सामने जुके नहीं जोरावर्शी साब और फतेशी साब दोनों को दिवार में जिन्दा चुनवा दिया गया। एक और नुसंस्दा ने अपनी सभी सिमाए तोर दी तो दूसरी और धैरिया शारिया पराकम के भी सभी प्रतिमान तूड गएं। साहिब ज्यादा अजित सीग और साहिब ज्यादा जुजार्थी ने भी बहदूरी की वो मिसाल कायम की जो सद्यों को प्रेणा दे रही है। भाई और बेनों जिस देश की विरास्त ऐसी हो जिसका इतिहास ऐसा हो उसमें स्वाभावी कृप से स्वाभी मान और आत्म विश्वास कूट कूट कर भरा होना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य से हमें इतिहास के नाम पर वो गड़े हुए नेरेटिव बताए और पढ़ाए जाते रहे जिन से हमारे भीतर हीन भावना पैदा हो। बावजुद इसके हमारे समाज ने हमारी परंपराओं ने इन गवरव गाथाओं को जिवन तरका। बावज।